कई किसानों की ये डिमांड थी कि प्याज की फसल पर पूरी वीडियो बनाओ ताकि हमें ये सच पता चले कि वाकई में प्याज की खेती में बहुत ज़्यादा मुनाफा है या फिर ये ये सिर्फ बोलने में ही अच्छा लगता है, न कि सच्चाई है। आज जो अब समय चल रहा है वो बहुत ही उत्तम समय है। इस समय लोग हमारी लागत का फ़ायदा जो है वो हमें मुनाफे के रूप में मिलेगा। साथ इसमें हमें नॉर्मली खेती को तैयार करना होगा, ज़मीन को एक उर्वरक ज़मीन में बदलना होगा। इसके लिए क्योंकि रासायनिक दवाओं से उत्पन्न जो प्याज है वो जल्दी सड़न रोग में तब्दील हो जाता है। जल्दी उत्पादन में उर्वरक जो है वो रासायनिक उर्वरकों का उपयोग बिल्कुल भी नहीं करे। इसकी और बेसल डोज में अगर खाद की बात करें तो बेसल डोज में कुछ खाद भी आपको मैं बता देता हूँ। रेट के आधार पर अगर आप प्याज की खेती करोगे तो उत्पादन दुगुना मिलेगा। और अब बात हुई कि हमें इसमें उत्पादन कितना मिल जाएगा, अगर हम देखें तो उसमें उत्पादन कितना होगा, तो मैं आपको बता देता हूँ। किसान बात हुई कि मुख्य जो बात है किसानों की कि हमें इससे आमदनी कितनी हो जाएगी, हम इससे मुनाफा कितना कमा लेंगे। तो आमदनी की बात करें तो हमारे तो किसानों के लिए अच्छी आमदनी का स्रोत प्याज है और प्याज की खेती। नमस्कार किसान भाइयों, कई किसानों की ये डिमांड थी कि प्याज की फसल पर पूरी वीडियो बनाओ ताकि हमें ये सच पता चले कि वाकई में प्याज की खेती में बहुत ज़्यादा मुनाफा है या फिर ये या फिर ये सिर्फ बोलने में ही अच्छा लगता है, न कि सच्चाई है। आज की इस वीडियो में हम पूरी जानकारी बताएंगे, सही सटीक जो किसानों की राय है उसी के आधार पर आपके साथ शेयर करेंगे। पूरी जानकारी इस वीडियो के माध्यम से आपके साथ शेयर करूंगा। लागत से लेकर उत्पादन तक की पूरी जानकारी आपके साथ शेयर होगी। समय से हम स्टार्ट करते हैं कि प्याज की खेती के लिए उत्तम समय कौन सा है। खरीफ की फसल की हम बात करें तो उस समय में मई से लेकर जून का सर्वोत्तम समय होता है। उस समय प्याज की खेती करने वाले किसानों को सबसे ज़्यादा उत्पादन देखने को मिलता है। उस समय जो भी किसान अगर प्याज की खेती करता है उनको सर्वोत्तम उत्पादन देखने को मिलता है। अब रबी की फसल की बात करें तो सितंबर से अक्टूबर का माह सबसे उत्तम होता है। अगर जो अब समय चल रहा है वो बहुत ही उत्तम समय है। इस समय लोग कांदी तैयार करके प्याज की सितंबर महीने के लास्ट तक या फिर फर्स्ट सितंबर तक इसकी बुआई कर देते हैं ताकि आगे जो प्याज में हमें अच्छी टाइम पर उत्पादन मिलेगा और समय पर उत्पादन मिलने से हमारी लागत का फ़ायदा जो है वो हमें मुनाफे के रूप में मिलेगा, शानदार मुनाफा मिलेगा, दोगुना मुनाफा मिलेगा। तो ये तो हुई उनके समय की बात। और अब लागत की हम बात करें कि इसके अंदर हमें कितनी लागत लगती है, तो इसमें हमें नॉर्मली खेती को तैयार करना होगा, ज़मीन को एक उर्वरक ज़मीन में बदलना होगा। इसके लिए कम से कम हमें जैविक खादों का भी सहारा लेना होगा। और जो किसान भाई रासायनिक फर्टिलाइज़रों का इस्तेमाल करते हैं उनसे मैं रिकमेंड करूंगा कि वो जैविक खादें को कम से कम 40 से 50 टन गोबर खाद डालें, आपका उत्पादन ऑटोमेटिक ही अधिक हो जाएगा, न किसी जैविक रासायनिक दवाइयों की डालने की ज़रूरत रहेगी। क्योंकि रासायनिक दवाइयों से उत्पन्न जो प्याज है वो जल्दी सड़न रोग में तब्दील हो जाता है, जल्दी सड़ने लगता है। तो इस बात का हर किसान ध्यान रखे कि वो जितने भी कम से कम उत्पादन में उर्वरक जो है वो रासायनिक उर्वरकों का उपयोग बिल्कुल भी नहीं करें, इसके लिए वो बहुत ही फ़ायदेमंद किसानों की बात है। तो ये तो होगी उसकी लागत में, और लागत के साथ साथ उसकी हमें निराई लागत के साथ साथ उसमें हम उसकी जो अच्छी प्रकार से ज़मीन के लिए कम से कम एक बार आप शानदार पलेवा लगाएं और उसके बाद उसके ऊपर रोटावेटर फिराएं। और बेसल डोज में अगर खाद की बात करें तो बेसल डोज में कुछ खाद भी आपको मैं बता देता हूँ, जो किसान भाइयों के अगर गोबर खाद उपलब्ध ना हो पाई कारणवश तो वो उत्पादन ले अपना लागत का भी उत्पादन कमाने की सोच रहे हैं कि हमें लागत का उत्पादन मिल जाए, तो वो कुछ जैसे एसएसपी हुई, एसएसपी खाद होती है वो चालीस के जी और सल्फर चार चार के जी एक एकड़ की बात कर रहा हूँ, और पाँच के जी पोटास, और इन सभी को मिलाकर और डीएपी साथ में और बीस के जी यूरिया, इन सभी को मिलाकर एक साथ जिस समय आप रोटावेटर फिरा रहे हो उस समय आप छिड़काव विधि से डाल दीजिए और खेत के अंदर बाद के अंदर रोटावेटर फिरा के मेड़ के आधार पर अगर आप प्याज की खेती करोगे तो उत्पादन दुगुना मिलेगा। तो ये है कि प्याज के लिए उत्पादन लागत क्या है। और अब बात हुई कि हमें उस इसमें उत्पादन कितना मिल जाएगा, अगर हम देखें तो उसमें उत्पादन कितना होगा, तो मैं आपको बता देता हूँ किसान 100 से लेकर 120 क्विंटल प्रति एकड़ उत्पादन आराम से मिल जाएगा। अगर आप आपकी मेहनत के आधार पर आप समय पर बुआई करते हो और आपकी ज़मीन की उर्वरक क्षमता एकदम शानदार है तो आपको इस क्विंटल तक आपको उत्पादन मिल जाएगा। अब बात हुई कि मुख्य जो बात है किसानों की कि हमें इससे आमदनी कितनी हो जाएगी, हम इससे मुनाफा कितना कमा लेंगे। तो आमदनी की बात करें तो हमारी लागत जो लगी है उनको हम निकाल कर भी देखें तो हमें एक एकड़ के डेढ़ लाख से लेकर सवा लाख तक की कमाई आराम से प्याज की खेती से एक एकड़ के अंदर हो सकती है। वो हमारी प्याज के भाव पर डिपेंड करती है। अगर बारह रुपये भी मिलेंगे तो हमें डेढ़ लाख की तक की होगी, और अगर हमें प्याज के भाव बीस रुपये भी मिले तो हमें और भी अधिक मुनाफा मिल सकता है। तो ये हुआ कि प्याज की कीमत कई बार बढ़ती रहती है और जिस समय बढ़ती है, अगर किसान पिछली बार किसानों को बीस तीस रुपये से चालीस रुपये तक प्याज की रुपये प्रति केजी चला गया था तो किसानों ने बहुत मुनाफा लिया था। तो किसान भाई हर बार किसान जो किसान समय पर अगर बुआई करता है तो वो हर समय मुनाफा लेता ही है, इसे कुछ कमाने की प्रयास करता है और वो सफल भी होता है और बहुत ही इसे अच्छी प्रकार से कमाई करता है। तो किसानों के लिए अच्छी आमदनी का स्रोत प्याज है। प्याज की खेती करे तो वो सर्वोत्तम प्याज की खेती कर सकता है और खेत की, और प्याज से किसानों का जो कर्जा है वो आसानी से उतर सकता है। और मैं आपके लिए ऐसी जानकारियाँ चैनल पर लाता हूँ, हर सटीक और जो किसानों की भरोसेमंद जानकारियाँ हैं वो आपके साथ शेयर करता हूँ। जो लंबे समय से किसानों की जो लंबे समय से जो किसानों का तजुर्बा है उसको मैं कलेक्ट करके आपके आपके साथ साझा करता हूँ। तो चैनल को सब्सक्राइब करें।